नवस्कार मित्रों जै मातादी माता रानी के कृप़ा से आसा करते हैं आपका पूरा परिबार स्वश्थ होगा और काफी तरक्की कर रहे होगे मित्रों आदिकी इस वीडिοιो में हम आपको बताने वाले हैं ग्रोहों के गन्नाओं के अनुसार आने वाला समय आपके लिए कैसा रहेगा। मनुस्य के जीवर में दुख और सुख लगा रहता है। मनसे अपने कर्म के अनुसार सुखो की प्राप्ति करता है तो वहीं कर्म के अनुसार कई प्रकार के दुखो को भोगना पड़ता है और वहीं ग्रोहों के अदल बदल के कारण, ग्रोहों के प्रिवर्तन के कारण मनस दुखो जीवर में सुखो की प्राप्ति होती है तो कई प किस प्रकार और ज्यादा सफल हो सकते हैं जो लोग आपके जीवन में कई प्रकार की मुश्किलों को उत्वन्द कर रहे हैं उन्हों सभी से किस प्रकार आप छुटका रहा पा सकते हैं मत्रों आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से वीडियो को आखरी तक देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब अवस्ते कर लें ताकि रोजाना रासी फल आपको समय से मिल सके और आप आने वाल चंद्रमा एकादस भाव में रहेंगे जिसकी वज़से आपको आपके भागे का पूर्ण सहयोग मिले वाला है और पूर्ण सहयोग जिस भी जाती का व्यक्ति को भागे कमलता है उसकी रासी के गन्ना के अमसार भागे का सहयोग की वज़से आपके सभी बिगड़े कारे प सभी ग्रूहों की रचना के अमसार आप कठिन प्रस्थित्यों से बाहर निकल पाने में सपलनेगे। आप विरोधियों पर भारी पढ़ेंगे कोट कचारी से जुड़े, मामलों में आपको सपलता मिलेंगी। जो लोग बिरुजगार हैं, कई लंबे समय से रोजगार के तलास कर रहे हैं। फरन्तु फिर भी उन लोगों को बिरुजगारी का सामना करना पड़ रहा था, बिरुजगारी का सामना वे लोग कई सालों से, कई दिनों से, कई महीनों से कर रहे थे। तो उन्हों लोगों को आज सुब समाचारों की प्राप्ती होंगी या तो आप खुद का विफार कर सकते हैं या तो आप किसी नई मल्तिनेशनल कमपनी में जौब पा सकते हैं या आपको कोई गोवर्मेंट जौब का ओफर मिल सकता है यानि आपकी विरुजगारी आज दूर होनी वाली हैं नोकरी इस्तियां भी आपको काफे मिल्बूत होंगी जो लोग पहले से रूजगार कर रहे हैं जो लोग पहले से नोकरी पे सिवाले हैं उन्हों लोगों कोई नोकरी के छित्र में बहत्रिन सफलता की प्राप्ती होंगी यानि आप पहले से काफी जादा सफ आपसे प्रभावित होंगे और आपके बारे में सुचेंगे विचारेंगे और आपको नई जगा नोकरी देने का नए आपके परमोशन करने का या फिर आपके सैलरी वे बुठरी करने का सुझाव दे सकते हैं या आप यह ओफर पाचा कोगे तो इसलिए आज आज आपको भागे का सयोग मिलने के कारण यह घटनाई भी यह सारी बाते भी आपके जीवर में होने वाली है इसी के साथ जो लोग प्रेम परसंग में हैं प्रेम परसंग करने वालों को बताना चाहूँगा कि आज के दिन आपका बेहद ही रुमैंटिक रहेगा आप अपने जीवर में काफी ज़्याद सुधार देख सकोगे प्रेम जीवर में चल रहे मनमुटाव आज आपके दूर होंगे सगे समवन्दी के साथ आपके रिष्टे मजबूत होंगे कारिश्यत्र में भी आपको बहत्रिन सफलता की प्राप्ति होंगी बिजनस बेफार करने वालों को भी आज अच्छी खुसकवरी प्राप्त होनी बाली है कारिश्यत्र में भी आप लाव की प्राप्ति कर सकोगे बत्रों आपको बताना चाहेंगे कि आज आप बिजनस के छित्र में कहीं विदेश यात्रा पर जाने का मुखा पा सकते हैं या फिर आप इस समय अगर आपके रासी के स्वामी के चट्टे भाव में इस समय हो ना आपके स्वास्त को लेकर थोड़ा सा चिंता का विसे हो सकता है आपके स्वास्त इस समय थोड़ा सा आपको प्रिसान कर सकता है लेकिन यह थोड़े समय के लिए होगा आपके स्वास्त में बहुत जल्द सुधार देखने को मिलेगा और सुधार होने की वज़े से आप काफी ज़्यादा अपने आपको फूर्तिवाज महसूस कर सकोगे और आप अपने जीवन में काफी अच्छे खासे लाव की प्राप्ति कर सकते हैं कारवार के शत्र में विगड़े वे सारे कारे बनेंगे और आपको इस समय गाड़ी सम्हल कर चलने की जुरूत होंगी जी हां अगर आप वाहन चलाते हैं तो आपको वाहन सावधानी पुर्वग चलाने की जुरूत होंगी क्योंकि वाहन चलाते समय आप जितनी भी जरूरी चीज़े होती हैं वो सारे साथ लेकर चलने की कुछज़ करें साथ में ले ले उसके बात चलें आज नहीं तो आप इस समय पुलिस चेकिंग के दोरान आप पकड़े जा सकते हैं इसलिए आप सारे डोकुमेंट्स को केरकुली साथ में लेकर चलें आज आप किसी लंबी ट्रेवलिंग करने का मुका पा सकते हैं जीवन साथी के साथ लॉंग ट्राइब पर घूमने जाने का मुका भी प्राप्त कर सकोगे या किसी आप तिर्थ अस्तान की यात्रा पर कर सकते हैं तिर सियस्तान की यात्रा अगर आप बहुत लंबे समय से योजना बना रहे हैं बहुत लंबे समय से अगर आप कहीं जाने का अफलान बना रहे हैं वह योजनाएं आज आपकी सफल होती भी दिख रही है घहरेलू खर्चों पर ध्यान देने की कुशस करें क्योंकि आपके वेफुजूल के खर्चे भी इस समय काफी बढ़ रहे हैं वेफुजूल के खर्चो को कंट्रूल करने की कुशस करें वेफुजूल के खर्चे अगर करोगे तो आपको लेने के देने पड़ सकते हैं इसलिए वेफजूल के खर्चों में आपको कट्टूती करने की जुरूत होंगी इनकम के शेत्र में बढ़ोत्री होने से आपका मन पर सन रहेगा और इनकम भी बढ़ेगी इसी के साथ जैसा कि मैंने आपको पहले पताया कि आपके सैलरी में बढ़ोत्री हो सकती है परमोशन हो सकता है आपके बॉस आपके साथ काफी पुभावित हो सकते है अगर आप नोकरी फेसा वाले हैं और कॉर्प्रेट परिजनस करते हैं या नोकरी करते हैं तो दोस्तों आज की दिन आपको जो है सावधान रहने की जुरूत होंगे क्योंकि आपको कोई लाजचन लगा सकता है आपके साथ कोई धोखा धड़ी कर सकता है इसलिए आपको अपने सहकर्मियों से, सहयोगियों से और कलिक से भी थोड़ा सा सावधान रहने के ज़रूत होंगे अगर आपको किसी पर डाउट है तो उसे बिल्कुल आप सावधान रहे क्योंकि आज आज आपके साथ वो अच्छल भी कर सकता है आज आप अपने प्रियतम के साथ मिठी मिठी बाते कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगेगा और इससे आपका फ्रेम जीवन में तनाव भी कम होगा और आप एक दूसरे के साथ पारिवार्च समंद को काफी बहतर कर सकते हैं आज आपका भागे का साथ मिल रहा हैं जिससे कि आप अगर आज राजनितिक से जटर से जुड़े हुए हैं तो राजनितिक से जुड़े हुए लोगों को भी आज अपवार सफलता की प्राप्ती होती भी दिखाई दे रही हैं आज आपको सुख का संकेत प्राप्त होगा सुखद वाता प्रण आपके चारुतरब बना रहीगा बौधिक सुखों का आनन्द ले सुखों के और दांपत्त जीवन में आपका खुशी से भरा रहने बाला है मत्रों जो लोग और विवाहित हैं जिर्ण लोगों के विवाह के मार्ग में कई प्रिकार की वादाएं आ रही हैं लंबे समय से प्रियास करने के बाद भी आपका विवाह का योग नहीं पनड़ा है तो आज एके दिन आप इस विसे में काफि सुधार हो सकता है आप गौमाता को हर आचारा कि लाएं और हो सके तो आप रोटी भी गौमाता को जीने को सके ऐसे में आपके जितने भी ग्रह हैं वह सांत होंगे और आपको सहयोग करे आपके भग का आसमान में भुलंदियों को चुना साफ साफ दिखाई देगा और आपके सभी रुके हुए कारे की पुरे देगा आज के दिन अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ मिलने का मोखा पा सकते हैं आप किसी पुराने दोस्तों के साथ फिर से जुरू सकोगे और फिर से मुलखकात दर सकते हैं तथा अगर आपका कोई काम नहीं बन रहा है। बहुत लंबे समय से आप किसी कारे के तीचे पड़े हुए हैं और मुख कारे बन नहीं रहा है। वैसे में आज आपका रुका हुआ कारे फिर पुरा होगा। और कहीं से रुका हुआ धन भी आपको वापस मिल सकता है। धन के शित्र में भी आपकी बढ़ोत्री होंगी। कारे शित्र में भी आपको सहयोग और सम्मान की प्राप्ति होने वाले हैं। आज आप मांगली कारिक्रम में सामिल कर सकते हैं। आप किसी रिस्पदार रिलेटिव यक्सी दोस्त के पार्टी पिस्तर में इन्वाइट किये जा सकते हैं, आप वहां जा सकते हैं, आप किसी के साधी में जा सकते हैं, मांगली कारिक्तर में सामिश हो सकते हैं, लेकिन आप वहां भी विरोधियों से सावधान रहें। मित्रों आप लोगों को आज के दिन कामकाज के सिल्सलों में कही लंबी दूरी की यात्रा करने पर सकते हैं जिससे कि आपका दिन आज भागा धोड़ बड़ा रहा करता है एक साथ कई कामों में विवस्ताथा देखी जा सकती हैं आप एक साथ कई कामों को करने का प्रियाज भी कर सकते हैं जिसकी वज़ा से आप थोड़े से तनाव या मेंटिलिटी डिश्टरब हो सकते हैं परन्तो इस समय आप अपने बुद्धी का इस्तुमाल करते हैं धान को फ्राप्त करने में सफल होंगे और सारे काम जो भी आप हाथ मिलेंगे एक दो को छोड़ कर आपके सारी के सारी कारे बनेंगे भागे भी आपका साथ की दे रहा है जिसकी वज़ा से नज़दी की लोगों के साथ आपके समंध भी काफी अच्छे होंगे परन्तु आज वेफजूल की भातों में अपना दिन जाया न करें वेफजूल के चर्चाओं में आप अपना समय को भरबाद न करें आपको अपने शेहत को लेकर काफी जादा सतरक और समल कर रहने की जुरूत ही क्योंकि सेहत आपका इस समय कौफी जादर देखा दर सकता है कि आपको थोड़ा सा मुश्पिलों में डाल सकता है इसलिए आप सेहत को लेकर साफ सान रहे खान पान पर विशे थ्यान देने की जुरत रहेगे भाग में भी उतार चड़ाव रहेगा लेकिन ये समय के साथ आपका सच्छा होगा कुछ महत्पूर्ण कारे जो रुके हुए थे उनको आप धैरे के साथ पूरा कर सुकोगे और धैरे के साथ अगर प्यास करोगे तो दोस्तों के सहयोग की बज़े से मित्रों आपका दिन बहतर बने इसके लिए कमेंट के बॉक्स में सची सर्धा के साथ जैमाता दी अवस्य लिखें आपका दिन सुभो मंगल कारी हो जैमा बिंदु वासनी